हेलो स्वागति हाज ना स्वागति हैं कि लेवंध संभन एक्सरसाइज 2.2 फॉटरर्फ के लिसे संभन एक डिसे 12rílt प्रोडक्ट में हम लोग समझेते इस तरीके से दो सेट दिया हुआ था वान टू और सेट भी दिया हुआ था थीरी और फाइब ए दिया हुआ जैसे दो सेट ध्यान देंगे समझो तो हम लोग समझ पाएंगे कि रिलेशन होता क्या उसको समझाने के लिए पीछे वाला अब इसको गुना कर दो तो गुना करेंगे वान थीरी फिर क्या आएगा वान फाइप ते इस तरह से पेर बनाते हैं फिर दो तीन और दो पाच यही आपका पेर क्या कहला जाता कार्टिजियन पोड़क्ट जो हम लोग इस सी पॉइंट पे क्या था पूरा चेप्टर था 2.1 कंप्लिट के लिए कार्टिजियन पोड़क्ट फिर इसमें अभियव की संख्या है पूछा ओ भी हम लोग याद किये थे यदि दो सेट दे दे तब कर दे एक क्रॉस बी में अभियव अब यव की संख्या बताओ तो क्या हम लोग देखे थे फर्मुला तब 2 इन ट। क्या देखे थे 2 आभियव है 2 इसमें बहु कितना अभियव है 2 था इस तरीके से हम लोग solve किये थे तो अब एब relation क्या ओधाना relation ध्यान देंगे relation relation अब relation कहेंगे relation कहते किसे जिसको हिंदे में क्या बोलते संबंध अब हम लोग संबंध बोलेंगे यदि A और B दो और रिक्त सेट है A और B दो क्या है? और रिक्त सेट है तब A करोस B मतलब A करोस B का सबसेट सबसेट इसको हिंदी है उपसमुच क्या बोलते है? उपसमुच सबसेट क्या कहलाता है? रिलेशन रिलेशन कहलाता है सेट A से सेट B के रूप में इसी को बोलते हैं रिलेशन ध्यान देंगी, रिलेशन किसे कहेंगे? यदि A और B दो और रिक्त समुच है क्या है? दो और रिक्त समुझ है तब A cross B क्या A cross B का sub set क्या कहलाएगा relation कहलाएगा set A से set B के रूप में जैसे मतलब है हाँ पे देखो दो set दिया हुआ अब दोनों को क्या करते क्रॉस करते हैं अब cross करने के बाद क्या है A cross B अब इस A cross B का sub set निकालो इसका जो sub set होगा वो परतेक element क्या कहलाएगा relation कहलाएगा तेहां पे दुसरा एक्जामपल लेते इसको rough कहलेते राइट है तो हम लोग sub set लिखने के लिए क्या न हम लोग समझ चुके थे क्या set में exercise 1.1 में समझाय थे जैसे एक्जामपल में देखो ध्यान देंगे बहुत असान exercise है बस समझते जाओ अब एक ही बार तो पुरा समझ नहीं सकते इसलिए ध्यान से देखते जाओ क्या ना a set a ले लिए one two और set b लिख लिए खाले three ले लिए right है बस एक लिए अब इसका cross कहलो a cross b a cross b one two into में three a ले अब इसको गुना कहलो one one three फिर क्या वो two three लो a क्या कहले हम लोग ग्यात कहले a cross b ग्यात कहले अब इस a cross b का क्या निकाल लेजे a cross b का subset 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 मतलब उप समूझ तो a cross b का सबसे subset लिखने के लिए हम लोग जानते हैं subset कैसे लिखते हैं पहले five लिखते हैं फिर एकक element लिखते हैं एकक element one three ये element है one three फिर क्या दो three दो three एक element हो गया अब क्या लिखेंगी दो-दो इलिमेंट लिखेंगे, दो दो इलिमेंट लिखेंगे, एक तीन और दो तीन, दो तीन ए लिख दिये लो, इसमें दो इलिमेंट है, दो इलिमेंट तक जाएगा, ति क्या लिखा गया, सबसेट, यही सबसेट क्या लिखा कहलाएगा, रिलेशन कहलाएगा, तर रिलेशन क्या, ये 5 एक relation है ये भी relation है ये हो गया जैसे ए के हाँ पे point में समझो note में यदि set A में aim अभियब aim अभियब है और set B में aim अभियब है set B में aim अभियब है तब set A से set B के रूप में relation relation की संख्या relation की संख्या क्या हो जाएगा relation की संख्या तो relation की संख्या हो जाएगा 2 पर power aim into aim इफ फर्मूला होता है यदि set A में aim अभियब है और set B में aim अभियब है set A में aim अभियब set B में aim अभियब है तब relation की संख्या क्या होता 2 पर power aim into aim जैसे example में देखो यहाँ पर set दिया हुआ है set A से set B की रूप में relation की संख्या relation की संख्या relation को क्या से सुच कर रहे है R से तो इस दोनों set में relation की संख्या गिरना हो तो क्या ना फर्मूला हो जाएगा 2 पर power aim into n देखो set A में क्या अभियब है 2 अभियब है तो यहाँ पर हो जाएगा 2 into set B में क्या भियब तो n बरबर हो जाएगा बन तो 2 पर power 2 गुना बन दो 2 को 2 पर गुना करेंगे 4 देखो relation के संख्या 4 आए होगा 1 2 3 और 4 4 तो इस तरीके से हम लोग find कर सकते तो हम लोग समझ गए relation क्या होता कि 2 set का हम लोग relation find के लिए जब यदि A और B 2 set रहेगा तब relation क्या होता और relation भी हम लोग याद करने के लिए सिख्या और relation की संख्या भी तिसको note करते फिर हम लोग समझते next point अभी तो 2 set पे relation सिखे अगर 1 set रहेगा तो relation कैसे find करेंगे उसके लिए हम लोग देखते समझते हैं जल्दे से copy कर लो फिर देखते हैं second point तिसको rough करें इसको rough कह लेते हैं तो अब हम लोग समझेंगे relation on a set एक समुझ पर क्या ना संबंद अभी 2 समुझ पर हम लोग संबंद देखे थे अब कितना एक समुझ पर संबंद एक समुझ पर संबंद क्या होता ना वो समझते एक समुझ पर संबंद हम लोग समझेंगे यदि कोई set a यदि कोई set a है तब a क्रोस a का subset जिसको बोलते हैं उप समुझ उप समुझ a क्रोस a का उप समुझ समुझ subset क्या खलाएगा अधि a क्रोस a का subset set a पर relation relation कहलाता है क्या कहलाता relation कहलाता जैसे example में देखो कोई set दिया हुआ है one or two लो a set दिया हुआ one or two जैसे one two के जगा पर क्या लेलो a b लेलो राइट है अब a b लेले example अब इसका क्या ना एक set दे दिया अब इसको पहले निकालना पड़ेगा a क्रोस तो a क्रोस तो set a a b a b a लिख दिये फिर into a b a लिख दिये set a लिख दिये अब इसका क्रोस कहलो क्रोस कैसे करेंगे a a जानते हैं सभी फिर a b राइट a a फिर a b प्यर बना लिए फिर b a b a फिर क्या b b राइट है a प्यर बना लिए a प्यर बन गया तो ए हम लोग को a क्रोस a फायन कहले अब इसको क्या करो a क्रोस a का सब set निकाल लेजी क्या निकाले जी a क्रोस a का सबसेट तक क्या अब दो-दो element के साथ लेखेंगे अब दो-दो element लिखो ओर ना a a फिर A, B फिर A वाला इसके साथ लिखेंगे A, A फिर B, A और क्या हो जाएगा? बस A हो गया फिर A वाला इसके साथ लिखाएगा A, A और B, B इह हो गया, अब दो A वाला इसके साथ सब बन गया अब फिर A वाला इसके साथ तो A वाला इसके साथ लिखो, तो और A, B, फिर B, A, और A हो गया, फिर A वाला इसके साथ, A, B, और B, A, और A हो गया, फिर A वाला इसके साथ हो गया, फिर A वाला इसके साथ लिखाएगा, B, A, और B, B, A, तो दो-दो का हो गया, आप क्या ना, तीन-तीन का लेखेंगे, अब तीन-तीन का लेखेंगे, तीन-तीन का यहां लेखेंगे, राइट है, समझ लेखेंगे, और यहां के बाद यहां लेखेंगे, तो A, A, फिर A, B, और B, A, A लेखेंगे, फिर A वाला इसके साथ लेखेंगे, और ए तिन तिन अब लिखाएगा ए ए फिर ए बी इसको छोड़ दो और ए लिख लेजे बी बी ए लिखा गया फिर और तिन तिन लिखाएगा ए ए और अब किना इसको छोड़ देजे राइट इसको छोड़ देजे अब ए लिख लेजे बी ए और बी बी राइट है और A हो गए, राइट है राइट है और B, A लिख ले अब क्या कुन तीनों के साथ हो गया अब ऐतीनों लिखाएगा तो A, B, B, A, और B, B राइट है तो A, 3, 3 का लिखा गए अब क्या लिखना पड़ेगा, 4, 4 का लिखना पड़ेगा तो ए ए फिर ए बी और बी ए और बी बी ए लिखा गया तो ए जितना पहले क्या ना इसका सबसेट लिखना थो पहले फाई फिर एक एक के साथ फिर दो दो फिर तिन तिन फिर चार चार ए लिखा गया ते ए देखो न, एक क्रॉस एका सब क्या लिखा गया, सबसेट, यही सबसेट, पर टेक सबसेट, क्या कहलाएगा, रिलेशन कहलाता है, क्या कहलाता है, एक संबंध कहलाता है, ते हम लोग समझ गये, संबंध क्या होता है, एक सेट पर संबंध, ए बात समझ में आ गई, ते इ एक पॉइंट नोट में लिख लेजे यहाँ पे क्या ना नोट में लिखना पड़ेगा कि यदि सेट ए में क्या ना एन अभियव है इन अभियव है तब सेट ए पर संबंध की संख्या बताए तो संख्या क्या हो जागा लिखलेगा पॉपर पावर एन इन उन में फरमूला होगा जैसे एक जामपल में देखो इससेट ए में क्या इलिमेंट है दो इलिमेंट है तो एन बराबर दो इन अजह जागे दूपरबर ना तो कि जार जाthis ग एगा 16 आएगा देखू अब इसका ना एक क्रोस एक ही है तो इसमें क्या ना 16 संबंद आया हुआ गिनते हैं एक तो तीन चार पांच हो गया 6 शे शाथ आठ फिर 9 10 11 12 13 14 15 और 16 लो 16 तो इस तरीके से आप क्या ना 20 हो गया relation की संख्या तो मुल्ग समझ गया क्या ना relation क्या होता है रिलेशन संबंद किसे करते अब आते हम लोग exercise पे तीस को जड़े से copy कहा लो फृर देखते exercise है तो हो गया copy की तो kitchen और आठ एदिया हुआ करा ए रिलेशन भी दे दिया रिलेशन क्या दिया हुआ दो चार फिर चार आठ और सो आठ सोला आर सोला ए रिलेशन दिया हुआ से परिभासित किजिए क्या A पर A पर relation एक संबंद है A जो relation दियावा यह relation यह set पर क्या ना संबंद है यह नहीं बताओ तो 2 का relation 4 से वो 2-4 इस set में element है 4-8 भी यह set में element है और 8-8 है लेकिन 16 यह set में element नहीं है जब A सहार करा है 8 का relation 16 से होगा तो इस set में 16 रहेगा तभी ना संबंद बनेगा नहीं है 16 A नहीं है तहाँ पर कह देंगे 16 बिलॉंग नहीं कर रहा है किसको A को मतलब 16 जो है set A का अब यह नहीं है इसलिए A relation गलत है 8 का relation 16 से नहीं बने है क्यों कि 16 यह set A में नहीं है इसलिए तकह देंगे R A जो relation है या R संबंद एक संबंद R set A पर relation संबंद नहीं है या लिख सकते A पर R एक संबंद नहीं है A पर A पर R एक संबंद नहीं है बस हो गया अब जैसे इसको लिख सकते तिये हो गया क्यूचन और 1st का 1st इसी परकार क्यूचन और 1st का 2nd है इसको जल्दे से कॉपी कहलो फिर देखते 1st का 2nd तो A कॉपी हो गया क्यूचन अमर देखो 2nd 1st का set A और set B दो set दिया होगा करना A relation A relation दिया यह relation से परिभासित केजिए कि A से B में आर एक संबंद है A से B में आर एक संबंद है तिसको relation कहसे करेंगे असान है relation, relation है या नहीं देखो यह na set A से B बोला तो 2, 2 set का element है S, फिर 4, 4 भी है 6, 6 देखो set A में है नहीं और set A में 6 आ गया तो कहसे देखेंगे 6 does not belong करा है किसको set A में किनकि set A में 6 element है यह नहीं और उसका का relation बन रहा है तो 6 का relation 6 इसमें set B में तो 6 है A relation बन लेकिन set A में 6 है क्या नहीं, फिर भी relation बना रहा है तो 6 A में है नहीं और रिलेशन बना रहे इसलिए ए रिलेशन जो दिया वाई क्या है गलत है एक गलत है तो कह देंगे यहां पर A से A से B में B में R एक R एक संबंध संबंध नहीं है नहीं है क्यों क्योंकि अभी भी समझे A does not belongs to C A जो element है वो belong नहीं कर रहा किसको set A को 6 जो element है set A में नहीं है इसलिए A आपका relation नहीं है इसी परकार question first का क्या थर्ड है जो आप लोग खुद से बना लेंगे अब question number 4 देखते हैं first का question number second में क्या करना A relation बना और X relation by x और by में relation बनाना किस परकार implies that implies X less than by x छोटा होना चे किस से by से ऐसा relation बनाए एकस बाइ में इसको पढ़ेंगे x और by में relation X relation by X by मैं ऐसा relation बनाए जो X छोटा हो किस से? Y से द्वारा परिभासित फन एक सम्बन आर सेट A दे दिया है सेट A क्या दिया हुआ? 1, 2, 3, 4 और 5 और सेट B दिया हुआ है 1, 2, 4 A दिया हुआ समेप ग्यात के जे तो लो X by E इसको समझे X और इसको समझे Y तो एक relation बना लेते हैं लो क्या 1, 1 से छोटा है? नहीं है यहाँ पर क्या करा है? X less than by ध्यान नहीं तो 1, 1 से छोटा है? नहीं relation भी निए बनेगा तो 1, 2 का relation बनेगा? क्यों? 1 छोटा है किस से? 2 से? 2 से तो ए रिलेशन बनेगा फिर 1, 4 से भी बनेगा 1, 4 से रिलेशन बनेगा क्योंकि 1 छोटा है किस से? 4 से फिर 2 का relation 2 से बनेगा? नहीं 2 का relation 4 से बनेगा फिर 3 का relation 4 से बनेगा 3 का relation 4 और कोई रिलेशन बनेगा? और 4 देखो किसी से बड़ा ही नहीं है, 5 भी किसी से छोटा नहीं है, तेही हो गया answer, राइट है, ते ए न, एक आदिया, X और बाय में relation बना, जो एक छोटा होना जाए, किस से बाय से तिसको समझे, set X का element है, और इसको समझे, set बाय का element है, जो बना लिए यही हो गया relation, क्यूचर नमर 1 का क्या हो गया, 4, अब हम लोग समझते, क्यूचर नमर, main 2 समझते, इसको note करते, फिर देखते, क्यूचर नमर, second देखो, क्यूचर नमर क्या न, दूसरा, दूसरा का पहरा, इसमें ध्यान दें करा, R को कर्मित इग्मो को समझ के रूप में लिखे, कर्मित इग्मो के क्याना, समझ रूप में लिखने के लिए करा, मान लेजे कि R, A relation दिया हुआ, क्या relation दिया हुआ, X by 2X plus 3 by less than 10, और X by विलॉंग करा, किसको नेचरल नमर को, X by नेचरल नमर, X नेचरल नमर, X by नेचरल नमर, जानते हैं नेचरल नमर होता है, 1, 2, 3, 4, और, 4, 5, डोट डोट ए होता है नेचरल नमर, ए नेचरल नमर है X भी नेचरल नमर है, by भी नेचरल नमर, यह कर रहा है तब, इसमें relation बनाया ऐसा relation होना चाहिए, कि 2x plus 3 by को जोड़े तो 10 से क्या हो छोटा हो ऐसा तिसको हम लोग ऐसा relation बनाए कैसे तुस तरह का relation बनाने के लिए क्या करते न यहाँ पर equation को लिखते 2x plus 3 by less than 10 यह लिख देते हैं 3 by को रहने देते less than 10 minus में 2x 2x को धल ले गए यह हो गया अब x कामान रखते हैं x बरावर 1 रखते हैं जब x बरावर 1 तब यहाँ पर रख दो 3 by less than और यहाँ पर 10 minus 2 1 यह रख दे तो यहाँ पर 3 by less than क्या जाएगा? 8 हैगा 8 हैगा तो by less than 8 वटा क्या हो जाएगा? 3 तो इसको कट करेंगे तो 8 वटा तो by कामान क्या जाएगा? तिन दूना छे, 2. something आएगा, 2. something आएगा, और यहाँ पे 8, 3, 3 दूना 6, 6, 2, तो और यहाँ पे आजाएगा, छोती 18, 6 करके आएगा, 2.6 करके आएगा, अब देखो यहाँ पे क्या ना, less than, तो by common, 2.6 से छोटा by common क्या हो सकता, 1 हो सकता, 2 हो सकता, राइट है, अब 2.6 से, 2 पानचो से, छोटा प्राके संगया, 2.5 यहाँ होगा, तो 2.5 छो से प्राके संगया, क्या हो सकता, 1 हो सकता, याओ, दो हो सकता, क्या हो गया, अब क्या लख लेजिए, जब x बरवर 2, तब, अब क्या रख लेजिए, 2, तो 2 रख ले, तो 2 यहाँ रखो, तो 3, 3 by less than, 10, minus 2, into 2, तो 3 by, तो 10, 2, 2, ना, 4, इसको घटाएंगे, तो 6 आजाएगा, 3 by, तो by, तो इसको कट कर देंगे, तो आजाएगा 2, तो low, तो यह 2 आगया, अब 2 से छोटा, तो 2 से छोटा by कमान, 2 से छोटा by कमान, 1 होगा, तो by बरवर 1 आगया, राइट है, अब लिख देजिए, ज इसमें रख लेजे, 3 by, less than 10, minus 2, into 3, तो 3 by, तो 10, 3, 2, ना, 6, तो घटाएंगे, 4, तो by बरवर 4, और बरटा 3, तो इसको भागा देंगे, तो यह आजाएगा, क्या ना, हाँपे 1.3 करके आएगा, something, तो इसमें भी by कमान, क्या जाएगा, 1 आजाएगा, राइट है, by कमान, 1 आजाएगा, इससे छोटा, अब और इसमें कोई मान रख सकते, और कोई मान नहीं रख, अब क्या रख दो, जब, x बरवर 4, क्या रख देजे, 4, तो यहीं रखेंगे, तो 3 by बरवर में 10, minus 2, into 4, तो 4, तो 8, 2 आजाएगा, तो क्या आजाएगा, तो 3 को बटा मिले जाओ, तो by बरवर 2, 8, 33, इसको आजाएगा, 0.6 आजाएगा, तो 0.6 से छोटा, 0.6 से छोटा प्राकिर संख्या कोई नहीं होता है, तब जाके relation बनेगा, अब देखो relation क्या बनेगा, x बरवर 1 रखे, तो by कमान 1 आ रहा है, फिर x कमान 1 रखे, तो by कमान 2 आ रहा है, फिर x कमान 2 रखे, तो by कमान क्या आया, 1, यह relation हो सकता, x कमान 3 रखे, तो by कमान क्या आया, 1 आया, here relation हो सकता, और x कमान जैसे 4 रखे, तो by कमान कोई भी result नहीं दे रहा, पुनाक संख्या, तो बस, इतना ही, यही यह 4 pair बनेगा, जो अब बनेगा, जो यह वाला अगर इस में रखे, त इसका मान 10 से क्या आएगा, छोटा आएगा, यही संबंद निकल गया, ऐसे संबंद निकालते हैं, जब ए रिलेशन दे दे इस तरीके से, और कादे कोई संख्या दिया हुआ, तैसे मान रख रख के, हम लोग क्या निकालते हैं, रिलेशन निकालते हैं, यह हो गया question number, दुसर का दुसरा करा, मान लेजी कि एक ए रिलेशन दिखाना, X by में, X by में रिलेशन दिखाना करा, such that, कैसा रिलेशन होना चाहिए, X by में कि बिलॉंग करे, Z into Z, Z into Z, Z मतलब क्या पूर्नाक संख्या, integer number, X by into, X by plus 2004, 2004, पलस में 1 बरावर 0, यह दिया हुआ, 24 यह ना, 2004 है, तब relation बनाओ तो इसको relation बनाने के लिए ऐसे लिख सकते x plus by into में by प्लस में 2004 अब बराबर में प्लस बन को धर ले जाओ तो क्या हो जाएगा मानस बन ये लिखते अब इसको solve करने के लिए क्या करना पड़ेगा अपने से लिखना पड़ेगा case first जब यहाँ पे case first में x plus by बराबर एक बार ले लो प्लस में और तो यहाँ पे by प्लस में 2004 बराबर क्या लेना पड़ेगा मानस बन इतना बराबर ले लो यहाँ पे इसे लिख सकते मानस बन गुना बन क्या आएगा बन तो ए इसके बराबर ले ले लिए अभी फिलाल तो एकर दिये यहाँ पे तो अभी रहन पर क्या करना कि वाई बराबर एधर जाकर क्यानगत अगा तो घटेगा तो घटेगा तो प्लस में यहाँ माइनस हो जाएगा राइट तो माइनस में दूहजार पांच बरावर बन तो एक्स बरावरी दूहजार पांच इने जाएगा माइनस में तो जूड़ जाएगा तो दूहजार क्या हो जाएगा छे हो जाएगा यह आ गया अब केस सकेन केस सकेन में यह भी हो सकता है कि एक्स प और यहाँ इधर जायगा तो घटेगा तो माइनस में 2000 क्या हो जाएगा 43 राइट 2000atif सौरी, हाँ, 2003 हो जाएगा, राइट, इह घड़ जाएगा, और यहाँ पे बाई बराबर, मान रख दो, बाई कमान, तो मानस में 2003 बराबर मानस बन, तो एधर जाकर क्या हो जाएगा, बताओ, इह पलस हो जाएगा, और इह मानस में है, तो यहाँ पे हो जाएगा, 2002, क्या हो ज जब X कामान 2000, 2006 होगा तो by कमान 2005 होगा पहला रिलेशन बनेगा दुसरा रिलेशन बन सकता कि 1200, 2000 होगा तो by कमान क्या होना चाहिए? तो by कमान 2000, 2000 होना चाहिए? जो यही रिलेशन बनेगा यह होगा क्यूशन नमबर दुसरा का क्या? दुसरा तो यह होगा क्यूशन नमबर हम लोग को सकेन बना लेए अब देखो क्यूशन नमबर इसका ना exercise 2.2 का 3 हम लोग कल के क्लास से देखेंगे आज क्लास इतने तक ग्जय क्लास घाल हुशन तो यह होगा क्यूशन नमबर जी परे चे से देखेंगे